Welcome to Unacademy. Let's crack it, crack UPSC, GS with India largest learning platform. Uh, I hope आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे, आपके परिवार में भी सब अच्छे से होंगे। वेरी वेरी गुड मॉर्निंग और thank you so much for joining us. और आज हम लोग फिर से एक बार मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की पर्सनालिटीज़ के साथ जुड़े हैं। So far we have completed Annie Besant, जो कि सबसे पहले मैंने कंप्लीट करवाई थी, एंड हम टारगेट कर रहे हैं प्री 2022 एंड मेंस 2022। यानी हमारा टारगेट इन क्लासेस का जो है वो यही है कि हम लोग जो प्री का एग्ज़ाम 2022 में आ रहा है और जो मेंस का एग्ज़ाम 2022 में आ रहा है, तो ये क्लासेस प्री कम मेंस हैं, यानी कि यहीं से आपके प्री के क्वेश्चंस और मेंस के क्वेश्चन बनेंगे। अभी तक हम लोगों ने, क्योंकि मैंने ये क्लासेस जब स्टार्ट की थी, मैंने पहले दिन ही आपसे कहा था कि हम लोग अल्फ़ाबेटिक मैनर्स में पढ़ रहे हैं, यानी कि आ, एक जो पहली क्लास हुई थी वो एनी बेसेंट की हुई थी, जो मैंने कंप्लीट करवाई थी स्पेशल क्लासेस में। उसके बाद हमने भगत सिंह को कंप्लीट किया, फिर हमने Bipin Chandra Pal को पढ़ा, फिर हमने बी आर अंबेडकर को, जो कि मैंने यूट्यूब पे ही क्लास ली, और उसके बाद हम लोगों ने कल बंकिम चंद्र चटर्जी के बारे में पढ़ा। यानी बी की पर्सनैलिटीज़ से हमने काफ़ी सारे जो है मेजर पर्सनैलिटीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, जिन्होंने modern india में और भारत की आज़ादी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। So so far we have completed A and B, and today we are going to start with a new alphabet that is C. और आज की हमारी जो पर्सनैलिटी है जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे वो है C Rajagopalachari जी। वैसे नाम से ही पता चलता है, क्योंकि जब हम वर्ड यूज़ करते हैं आचार्य मीन्स अ टीचर, और इनका एक बहुत बड़ा रोल रहा है। एक आपको याद होगा कि मैंने इससे पहले जितनी भी पर्सनैलिटीज़ पढ़ाई उसमें से दो मेजर पर्सनैलिटीज़ ऐसी थी जिनको हम एज ए गुड राइटर मानते हैं। उनमें से एक थे Bipin Chandra Pal, जिनके बारे में मैंने कहा था कि उनकी राइटिंग के थ्रू लोगों के अंदर नेशनलिज्म जागा, और उन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था लाला लाजपत राय के साथ मिलके और बाल गंगाधर तिलक के साथ मिलके। कल भी हम लोगों ने जिस पर्सनैलिटी को बढ़ा, यानी कि <clears throat> बंकिम चंद्र चटर्जी, वो भी एक बहुत अच्छे राइटर थे। उन्होंने भी अपनी राइटिंग के थ्रू ही इंडिया के अंदर लोगों को पर्टिकुलरली नेशनलिज्म के लिए अवेयर किया, और बहुत सारी अलग अलग उन लोगों उन्होंने नॉवेल्स लिखी, पोएम्स लिखी, जिसके बाद मैंने एक पोएम आपको बताई थी जिसमें उन्होंने सन्यासी रेबिलियन को बहुत ज़्यादा पुट फॉरवर्ड किया और उस समय ये बताया कि किस तरीके से सन्यासी लोगों ने ब्रिटिशर्स के खिलाफ एक हो के एक आर्मी बन के जो है वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ा। आज अगर इनको कंपैरिजन करके देखें तो मैं इनको कोई राइटर नहीं मानता हूं, लेकिन being as a political leader हमें इनको पढ़ना पड़ेगा। अब आज देखेंगे कि राजगोपाल आचार्य जी पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में क्या बोलते हैं, डेमोक्रेसी के बारे में क्या बोलते हैं, इकोनॉमी के बारे में क्या बोलते हैं, यानी कि इनके अलग-अलग व्यू देखेंगे। So before I should start, I welcome all of you on Crack UPSC GS with India largest learning platform. Hopefully आपके परिवार में सब अच्छे से होंगे। और एक रिक्वेस्ट जो आप सबसे है वो ये है कि आज बहुत ही इम्पोर्टेंट डे है। आज हमारे जीएस फर्स्ट का पेपर भी है। आप सबसे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि प्लीज़ अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ पे जो हमारी स्पेशल क्लासेस होती है उसमें जुड़ा करें। आज 12 आफ्टरनून में मेरी क्लास है जहाँ पे हम लोग नई रिपोर्ट जो आई है that is regarding the women cyber crime, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और फिर 6 पी एम हमारी आंसर राइटिंग की क्लास होती है। सो होपफुली कि मैं उसमें आज के पेपर का एनालिसिस भी करूँगा और बताऊँगा कि किस तरीके से कौन सी चीज़ें हमने पढ़ी थी। And I am very much sure कि आप सब ज्वाइन करेंगे और आप लोगों को बेनिफिट भी मिलेगा। आज हम लोग पर्टिकुलरली सी राजगोपाल आचार्य जी के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले भी आपने इनके बारे में पढ़ा होगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आज की क्लास लेने के बाद आप इस पर्सनैलिटी को कभी नहीं भूलेंगे और उम्मीद है कि अगर प्री में और मेंस में कोई क्वेश्चन बनेगा तो आप डेफिनेटली आंसर दे पाएंगे। I welcome all of you on Crack UPSC GS with India largest learning platform, जहां पे इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स के द्वारा आपको क्लासेस मिलती हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट आज हम लोग सी राजगोपाल आचार्य जी के बारे में पढ़ेंगे। एक मॉडर्न indian history पर्सनैलिटी है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है इनका भारत को आज़ाद करने में। अब कैसे रहा है, एक इनके बारे में रिसेंटली न्यूज़ में भी था, करंट अफेयर में भी थे जब हम पार्टीशन की बात कर रहे थे। और पार्टीशन के टाइम पे इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था कि क्या पार्टीशन होनी चाहिए। एक वे भी ढूंढा था, आपको याद होगा कि इन्होंने एक पैक्ट भी किया था। कोशिश ये थी कि शायद हम लोग अपनी पार्टीशन को रोक सकते हैं। एक फार्मूला भी इन्होंने दिया जिसको हम राजगोपाल आचार्य फार्मूला भी कहते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो फार्मूला सक्सेसफुल नहीं हो पाया। उसके बाद this is about me and those candidates who have joined the first time, I request them आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और अनअकैडमी के जितनी भी मेरी क्लासेस होती हैं वो आपके इस टेलीग्राम चैनल पे मैं शेयर भी करता हूँ। Those candidate who have joined the first time, this is my Telegram channel called UPSC Mentor 21, and uh, यहाँ पे आपको मेरी क्लासेस के अपडेट ऑन टाइम मिलते रहेंगे। और डेली मेरी 3 या 4 क्लासेस होती हैं जो स्पेशल क्लासेस होती हैं। और प्लस अभी मेरा जो कोर्स है वो एनसीईआरटी के लिए शुरू हो रहा है फॉर 2023, जो कैंडिडेट्स जा रहे हैं।
एक बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका आप सबको अनअकैडमी के साथ जुड़ने का। Now the introductory offer extra ten percent off 18 month. अब ये 70,000 से भी कम होके अब आपके पास 63,998 में आपको ये मिलेगा। By using my code you will get a 10% off extra discount. You will get a book, 20 books आपको मिलेंगी, 3 मंथ का एक्सटेंशन, यानी 2023 के जो स्टूडेंट्स हैं वो uh, इस ऑफर को ले सकते हैं। And test series including 45,000 rupees test series include इसमें है। प्लीज़ डू पार्टिसिपेट। कल आपका एक टेस्ट होने वाला है और ये टेस्ट जो है ये uh, Gandhi ji 107 year of Mahatma Gandhi return from the South Africa. So special quiz on Mahatma Gandhi कल होने वाला है। 4:30 PM पे ये स्टार्ट होगा। 20 question will be there and you will get a 20 minutes and the first will get a first rank will get a 1500 rupees, 2 to 3 will get a 1000 and 4 to 10 will get a 500 rupees. So hopefully आप सब इसमें पार्टिसिपेट करेंगे by using my code Suhail 10 and uh, do participate in the upcoming scholarship test going to be held on the 9th of the Jan at 11 AM, यानी कि कल होने वाला है और उम्मीद करता हूँ कि आप सब इसमें पार्टिसिपेट करेंगे by using my code Suhail 10. Uh, scholarship from 4 crore plus आपको इसमें स्कॉलरशिप मिलेगी। और एक अच्छा टाइम होता है कि आप कंपटीशन में जाते हैं उन बच्चों के साथ तो आपको लगता है कि आपकी क्या लेवल है, कहाँ पे आप खड़े हैं। Apart from that they you will get iconic subscription, live monitoring platform, study plan, open house with educator and get instant loan, no processing fees. और जिन बच्चों को लगता है कि if there is some financial issue they can go for the loan process as well and it will take you just 2 hours to complete the whole process. Here you can use my code Suhail 10. जैसे ही आप ऐप खोलेंगे तो आपको इस तरीके का एक ऑप्शन मिलेगा। By using my code Suhail 10 you will get a 10% of discount and apart from the discount I will be there to guide you properly for 1 year and 2 year and I feel very blessed to be part of your journey. मुझे बड़ा अच्छा लगेगा कि अगर मैं आपकी कोई हेल्प कर सकता हूँ और uh, मुझे बड़ी खुशी होगी और uh, बहुत ज़्यादा uh, अच्छा लगता है एक टीचर को जब वो बच्चों को सही रास्ते पे, सही ढंग से और सही तरीके से यूपीएससी की प्रिपरेशन करवाते हैं। Those candidates who want to take a subscription for option, they have to pay only 24,750. और आज एक बहुत बड़ी पर्सनैलिटी, उम्मीद करता हूं कि आज इसको पढ़ने के बाद आप लोगों के मन में जो भी प्रश्न होंगे C Rajagopalachari जी को लेके वो सारे कंप्लीट हो जाएंगे। और I am very much sure कि जब हम पर्सनैलिटी को, मैंने इससे पहले भी बोला था आपसे, जब हम पर्सनैलिटी पढ़ते हैं तो फिर हमारे लिए बड़ा इजी हो जाता है। अगर यूपीएससी कोई क्वेश्चन पूछेगा भी ना तो बहुत इजी है और ये उम्मीद की जा सकती है कि मेरा आंसर बन जाएगा, क्योंकि हम पर्सनैलिटी के तौर पे उनकी सारी चीज़ों को पढ़ रहे होते हैं।
कि उन्होंने सोशली क्या कहा, पॉलिटिकली उन्होंने क्या कहा, इकोनॉमिकली उन्होंने क्या कहा। तो चांसेस ये हैं, अगर आप स्पेक्ट्रम की बुक भी चेक करेंगे तो लास्ट की जो आपको चैप्टर देखने को मिलेंगे उसमें सिर्फ उन्होंने पर्सनैलिटीज के बारे में डिस्कशन की है। और जो भी पॉइंट्स मैंने मेंशन किए मोर देन इनफ हैं। अगर आप इतने पॉइंट्स पे भी आ, काम कर लें तो आपका काम बन जाएगा, ना तो प्री का कोई क्वेश्चन छूटेगा और मेंस में भी आप अच्छा खासा पॉइंट्स लिख पाएंगे। तो द फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, हम राजगोपाल आचार्य जी को किस चीज के लिए याद रखें, क्योंकि कल जब हमने पढ़ा था बंकिम चंद्र चैटर्जी को तो मैंने उसमें पहला पॉइंट ये लिखाया था कि उनको हम being like as a good writer, एक नॉवलिस्ट उनको याद रखते हैं, एक अच्छे बुक्स लिखने के तौर पे उनको हम याद रखते हैं कि किस तरीके से उन्होंने नेशनलिज्म। लेकिन जब हम लोग बात करते हैं सी राजगोपाल आचार्य की, तो he is remember for his contribution to the freedom struggle in term of administration and intellectual prowess के तौर पे उनको याद करते हैं। यानी कि अगर हम इनको देखें तो ये थोड़े से पॉलिटिकल लीडर हमें ज्यादा दिखने को मिलते हैं। इन्होंने पॉलिटिकली बहुत ज्यादा काम किया और एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर बहुत ज्यादा चेंज लाई है। यानी दिमाग में याद रखिएगा कि ये किस चीज के लिए जाने जाते हैं। मोस्टली ये अपनी एडमिनिस्ट्रेशन और रिफॉर्म के लिए जाने जाते हैं और बहुत सारी चीजें इन्होंने ऐसी की हैं जो बाद में हम लोगों को इंडिपेंडेंस के टाइम पे बहुत काम आई। और मुझे अभी भी याद आता है जब इंडिया और पाकिस्तान का पार्टीशन हो रहा था तो इनके अंदर से और इनके साथ जो भी काफ़ी सारे और जो पॉलिटिकल लीडर थे, एक बहुत अच्छा सुझाव इन्होंने दिया था कि किस तरीके से हम ये पार्टीशन को रोक सकते हैं। तो मैं इनको एज अ पॉलिटिकल लीडर देखता हूं। अगर आप देखेंगे तो इनका पूरा नाम जो है वो है चक्रवर्ती राजगोपाल आचार्य जी, और ज्यादातर लोग इनको जिस नाम से जानते हैं वो है राजा जी। अब देखिए यहां पे यूपीएससी आपसे कभी नहीं पूछेगा कि डेट ऑफ बर्थ भी बताइए, कहां पे पैदा हुए वो भी बताइए, इनकी स्कूलिंग कहां से हुई ये भी बताइए, इनके माताजी और पिताजी का क्या नाम था ये भी बताइए। तो ये सारी चीजें यूपीएससी नहीं पूछता है, ये मैं पहले भी अपने बच्चों को बता चुका हूं, ये पहले याद रखिएगा आप। मैंने इससे पहले भी काफी बार अपने कैंडिडेट्स को बताया था क्योंकि डेट में वैरी और डेट्स के ऊपर हम नहीं करते काम। सो सबसे पहली चीज, Chakravarti Rajagopal Acharya ji is popularly known as Raja ji. 1916, अब ये डेट जरा इंपॉर्टेंट है, 1916 के अंदर, अब ये डेट जरा देखिएगा कि 1916 को होम रूल लीग मूवमेंट भी चलती है। 1916 अब गांधी जी आपके साउथ अफ्रीका से वापस भी आ चुके हैं और ये 1916 को ही एक सोसाइटी बनाएंगे। दैट सोसाइटी इन 1900, अब ये प्री का क्वेश्चन बनता है, अक्सर यूपीएससी इसी तरीके के क्वेश्चन बनाता है कि बताइए ये सोसाइटी किसने बनाई थी। In 1916 he formed the Tamil scientific term society.
बड़ी अच्छी, और मैंने अपनी क्लास में, स्पेशल क्लास में भी बच्चों को बताया था। इस सोसाइटी का बनाने का मेन मकसद था कि an organisation that translated the scientific term of chemistry, that translated the concept of physics, that translated the concept of mathematics, that translated the concept of astronomy and biology into a simple, simple Tamil words. मैंने आई होप कि मेरे जो कैंडिडेट्स मेरे पास स्पेशल क्लास लेते हैं, मैंने उनको ये लिखाया भी है, उनको याद हो, आई होप उनको याद होगा कि मैंने, क्योंकि इनके बारे में रिसेंटली हम लोगों ने ट्रिब्यूट भी दिया था इनके जन्मदिन के ऊपर, तो मैंने उस समय ये पढ़ाया भी था कि इनकी एक बहुत बड़ी सोसाइटी थी और उस सोसाइटी का सबसे पहला काम, आचार्य है ना तो टीचर है, तो टीचर का काम ही यही होता है कि वो किसी तरीके से ऐसा कुछ काम करें कि लोग याद रखें। अब देखिए आते आते ये क्या काम करते हैं, मैंने क्लास के अंदर भी डिस्कशन किया है, होपफुली अगर आप अपने नोट्स चेक करेंगे, जो बच्चे स्पेशल क्लासेस लेते हैं उनका रिवीजन भी हो जाएगा और वो भी याद करेंगे कि हाँ सर इन्होंने एक साइंटिफिक, अब ये साइंटिफिक टर्म्स हैं, ये साइंटिफिक टर्म सोसाइटी है जहां पे बहुत बड़े बड़े टर्म जो थे केमिस्ट्री के, फिजिक्स के, मैथ के, उनको बड़ा सिंपल टर्म में करके तमिल वर्ड्स में चेंज किया था ताकि लोग इजीली पढ़ पाए। Acharya means teacher. So in 1955, अब देखिए ये गैप जो दिखाता है, अब 1916 के बाद in 1955 he was honoured with the Indian highest civilian award of Bharat Ratna award भी इनको दिया गया है, और वो इसलिए दिया गया था, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, आप सब जानते हैं क्योंकि उन्होंने एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इंडिया की फ्रीडम स्ट्रगल में। लेकिन सबसे ज्यादा हम इनको जिस चीज के लिए याद रखते हैं, जरा वो याद रखिए कि प्री इंडिपेंडेंस में being as a political career के तौर पे देखें, क्योंकि मैं इनको एक पॉलिटिकल लीडर देखता हूं, इनको हम लोग कोई राइटर नहीं देखते। अब यहां पे पिछली बार भी द हिंदू की न्यूज में ये था कि अगर ये चाहते तो ये हो जाता, ये चाहते तो वो हो जाता। जरा बात करते हैं कि आखिर हुआ क्या था। अगर आपको याद होगा कि उन्होंने बड़ी ही छोटी उम्र में ही joined the Indian National Congress and acted as a legal adviser. ये एक लीगल एडवाइजर थे, तो इनसे आप क्या उम्मीद कर सकते हैं कि लीगल एडवाइजर हैं तो कोई इश्यू अगर आपको इंडियन नेशनल कांग्रेस में आता है तो आपको ये एडवाइस करते थे। हर एक पार्टी का अपना एक लीगल एडवाइजर होता है, तो इन्होंने एज ए लीगल एडवाइजर जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया था। बहुत बड़े इंटेलेक्चुअल थे, बहुत बड़े पढ़े लिखे थे, and he defended Indian independence activists. ये भी मैं क्लास के अंदर बात कर चुका हूं। पी याद रखिएगा, इनका केस इन्होंने लड़ा था Varadarajulu Naidu against the charge of sedition in 1917। इनके ऊपर एक एक्ट लगाया गया था, इनके खिलाफ इन्होंने आ, इनको बचाने के लिए एक केस इन्होंने लड़ा था 1917 के अंदर। He was elected as the first premier of the Madras Presidency in 1937। याद करिएगा, ये सारी डेट्स आपको पता चलती हैं कि मॉडर्न indian history में ये डेट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
सो, इनको पूरी तरीके से अगर आप देखेंगे तो ये सिर्फ आपको एक पॉलिटिकल लीडर दिख रहे हैं। And he was elected as the premier of the Madras Presidency in 1937। आपको याद होगा 1937 के अंदर हमारे बहुत सारे कांग्रेस के लीडर्स ने इलेक्शन भी लड़ा था और कांग्रेस ने काफी सारी जो है 1937 में सीट्स भी जीती थी। स्पेशल क्लास के कैंडिडेट्स से मैं उम्मीद करता हूं कि उनको ये याद भी होगा। अब वो एक या दो दिन या चार दिन पहले मैंने ये क्लास करवाई भी थी। इन 1939, अब ये समय जरा देखिएगा कि ये वर्ल्ड वॉर का समय है। जब वर्ल्ड वॉर हो 1939, जब इंडिया के जितने भी आईएनसी के लोग थे जो उस समय के पॉलिटिकल लीडर थे, उन्होंने रिजाइन कर दिया था और 1939 को Rajagopal Acharya took a step to abolish untouchability and caste system को खत्म करने के लिए इन्होंने एक बहुत बड़ा स्टेप उठाया। क्या किया? And issue the Madras temple entry authorisation and endowment act. ये काम इन्होंने 1939 में किया। अब ये टेम्पल एंट्री का इश्यू आज भी हमारे देश के अंदर चल रहा है अनटचेबिलिटी को लेके। तो अगर आपसे कल वो पूछ लेता, क्योंकि यहां से अगर, अगर हम देखें तो प्री के बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। अब 1939 के अंदर जब सारे लोग ब्रिटिश के साथ बात करने में लगे थे कि हमें क्या वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट करना चाहिए या वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए, तो उस समय ये एक ही काम कर रहे थे कि किसी तरीके से जो यहां भारत के अंदर जो अनटचेबिलिटी आई है, जिसके बारे में बी आर अंबेडकर भी कहते हैं कि मुझे अगर कोई खतरा लग रहा है वो यही है कि ये कास्ट सिस्टम भारत को कहीं पीछे ना कर दे। और कल मैंने फिर बी आर अंबेडकर के बारे में भी कहा था कि उन्होंने क्या कहा था कि हम लोगों को सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट रखनी पड़ेगी, और उसी चीज को खत्म करने के लिए 1939 के अंदर वो Madras temple entry authorisation and endowment act निकालते हैं कि जितने भी ये अनटचेबिलिटीज हैं, ये जो कंसेप्ट दिया गया है प्यूरिटी एंड पोल्यूशन का, ये खत्म होना चाहिए। सो 1939 को बाकी के लोग वर्ल्ड वॉर के साथ बिजी थे, तो सी राजगोपाल आचार्य जी समाज के कुछ सोशल इश्यूज को खत्म करने की बात कर रहे थे। After the Madras temple entry authorization, Dalit were allowed to enter the inside the temple. और उसके बाद इनको जो सबसे बड़ी कामयाबी मिली, जब इन्होंने ये स्टेप उठाया तो जितने भी अनटचेबिलिटीज थे, छोटी जात के थे, उन सबको टेम्पल में एंट्री करने का मौका दे दिया गया। ये बड़ी अचीवमेंट थी और ये 1939 में आई। So C Rajagopal Acharya ji is known for its temple entry movement in 1939। और आपको याद है कि इसके एक साल के बाद ही 1940 के अंदर आपको अगस्त ऑफर भी मिल जाएगा।
सो ये तब हो रहा था जब अब भारत आजादी की ओर बढ़ रहा था और C Rajagopalachari जी एक बहुत ही बड़ा नाम बन चुके थे। लोग इनसे एडवाइस लेने के लिए आते थे क्योंकि एक टीचर थे, लीगल एडवाइजर भी थे। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आप देखेंगे at the time of a partition, ये इनका सबसे बड़ा टाइम रहा है, इसीलिए इनको आज भी हम लोग याद करते हैं। He was appointed as a governor of West Bengal. Partition के समय में इनको गवर्नर बना दिया गया। अभी बहुत सारी चीजें आप पढ़ेंगे तो आपको सुन के बड़ी हैरत होगी कि इन्होंने बाद में रिजाइन भी कर दिया था। मैंने अपने बच्चों को क्लास के अंदर डिस्कशन में भी बताया था। एक बड़े ही सुजे सुलझे हुए, एक बहुत ही बड़े इंटेलेक्चुअल थे और हर चीज को बड़े अलग तरीके से ये देखते थे। और मुझे कहने में बड़ी खुशी हो रही है कि चलें आप जो स्पेशल क्लास के स्टूडेंट हैं, क्योंकि ऑलरेडी ये करंट अफेयर में भी थे तो इसलिए हम लोगों ने वापस इनको कंप्लीट करना ही है। So at the time of partition he was appointed as a governor of West Bengal. And 1947 जब हम आजादी अब लेने वाले थे, during the absence of a Lord Mountbatten, the last British viceroy जो था independent India, the first governor became the General Rajagopalachari was temporarily chosen to hold the office for some time. कुछ समय के लिए इनको भारत का क्या बना दिया गया, फर्स्ट गवर्नर ये बने, India first governor general Rajagopalachari ji कुछ समय के लिए थे। तो इसका मतलब है कि इन्होंने एक बहुत अच्छी खासी अपनी जो टाइम है वो दिया है पॉलिटिकल लीडरशिप के तौर पे। वो आप फिर आप बीइंग एज ए गवर्नर देखें उनको, या फर्स्ट गवर्नर जनरल देखें, या फिर उन्होंने दलित के साथ किस लिए लड़ा है। तो एक बहुत ही बड़ी पर्सनैलिटी है और मुझे पूरा उम्मीद है कि यूपीएससी कहीं ना कहीं से इनसे प्री का क्वेश्चन या मेंस के क्वेश्चन में आपको डेफिनेटली पूछेंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर इनको देखें तो ये इनका रहता है प्री इंडिपेंडेंस, अब ये रहता है इनका post independence period. Post independence मतलब आजादी के बाद क्या चीजें इन्होंने की। आजादी के बाद Rajagopalachari ji took over as a chief minister of Madras. फिर ये चीफ मिनिस्टर बनेंगे मद्रास के। इन अप्रैल 1952 के अंदर इनको चीफ मिनिस्टर बना दिया जाता है। And during his time chief minister of Madras he actively participating in reforming the education system. अब यहां क्योंकि ये टीचर हैं तो ज्यादातर ये सिर्फ एक ही चीज को चेंज करने की बात करेंगे, ये है कि एजुकेशन के अंदर किसी तरीके से रिफॉर्म आए। तो ये एक रिफॉर्मर भी है, ये एक पॉलिटिकल लीडर भी है, ये एक लीगल एडवाइजर भी है, काफी सारी चीजें हैं इनके अंदर।
So the main purpose of the C Rajagopalachari ji was to bring some change in the society, to reform the education system, क्योंकि हम सब जानते हैं कि अगर एक समाज को डेवलप होना है, एक समाज को अगर आगे बढ़ना है, तो सबसे बेस्ट वे यही है कि आपको वहां का एजुकेशन सिस्टम बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, बहुत ज्यादा आगे लेके जाना पड़ेगा, और वही चीज इन्होंने की। And he also made Hindi as a compulsory language in Tamil school, यानी तमिल स्कूल्स के अंदर हिंदी लैंग्वेज को कंपलसरी कर दिया गया। इससे क्या फायदा होगा, क्योंकि एक रिफॉर्मर है, जब हम रिफॉर्मर वर्ड यूज करते हैं तो रिफॉर्मर का मकसद ही यही होता है कि हमें समाज को इस तरीके से बनाना है जहां पे एक हिंदी वाला तमिल बोल पाए, तमिल वाला हिंदी बोल पाए, क्योंकि इससे कल्चरल यूनिटी रहती है। इससे सबसे बड़ा फायदा है यूनिटी इन डाइवर्सिटी का। यह जरूरी नहीं है कि तमिल वाला सिर्फ तमिल ही पढ़े और हिंदी वाला सिर्फ हिंदी ही पढ़े, लेकिन जब आप इस तरीके की चीजें करते हैं तो इससे क्या है कि कल्चरल डिफ्यूज होता है, कल्चरल एक्सचेंज होता है। बड़ी खुशी होती है कि इस तरीके की लीडर भी हमारे देश के अंदर रहे हैं। और देखिएगा तो ज्यादातर काम वो टीचिंग के ऊपर ही कर रहे हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि समाज अगर बदलेगा तो वो एक ही चीज से बदलेगा जब हमारी एजुकेशन सिस्टम बहुत अच्छा होगा। उसके बाद कहते हैं कि आप देखिए, एक तो टेम्पल एंट्री अनटचेबिलिटीज के लिए, फिर आप ये कह रहे हैं कि स्कूल्स को बहुत ज्यादा रिफॉर्म करना है, उसके बाद आप तमिल स्कूल्स के अंदर हिंदी को कंपलसरी कर देना। And his move led to protest against following which Rajagopalachari resigned as CM. बहुत सारे लोगों ने क्रिटिसिज्म कर दिया कि ये क्या कर दिया आपने, तमिल के स्कूल्स के अंदर हिंदी पढ़ाई जाए, ये कौन सी आप रिफॉर्म की बात कर रहे हैं। तो ही रिजाइनेड। उन्होंने कहा कि अगर ये चीजें चीजें नहीं होती हैं तो मुझे ये चीफ मिनिस्टर की जॉब भी नहीं चाहिए। मैं तभी कह रहा हूं कि वो अपनी कुर्सी के लिए नहीं जी रहे थे, एक टीचर थे और टीचर के अंदर यही सब क्वालिटीज होती हैं कि वो बहुत ही आउटस्पोकन होते हैं, उनको पता होता है कि मैं क्या कर रहा हूं। खुद पढ़े लिखे थे, उनको पता था कि इससे क्या फायदा होगा। जब लोगों ने इनके खिलाफ प्रोटेस्ट कर दिया तो वो रिजाइन करने के बाद इन्होंने एक और रिफॉर्म की बात की। अभी तक हम पढ़ रहे थे कि सिर्फ एजुकेशन के ऊपर इन्होंने बात की, अब ये बात करेंगे गरीबों के लिए, यानी एजुकेशन के अंदर जो चेंज लानी थी उसके बाद ये कह रहे हैं कि let we have a free market economy, यानी हमें अपनी अर्थव्यवस्था के तौर पे फ्री कर देना चाहिए। कल भी मैंने अपने बच्चों को इंडियन सोसाइटी के अंदर एक टॉपिक पढ़ाया था कि ये जो गरीबी है, पॉवर्टी, जो कि 2016 में यूपीएससी ने मेंस में भी ये क्वेश्चन पूछा था That the poverty and deprivation is the biggest biggest issue. अगर आप देखेंगे तो इंडिया के सामने इस समय सबसे बड़ा इशू जो है वो यही है कि इस गरीबी से जो हम लोग छोटे लोगों के अधिकार हैं वो कहीं ना कहीं खत्म हो रहे हैं, डिप्रिवेशन की ओर जा रहे हैं। अब ये कह रहे हैं कि अगर ये सारी चीजें हमें खत्म करनी है तो हमें फ्री मार्केट रखनी पड़ेगी ताकि सब लोगों को मौका मिले कि वो अपनी एक अच्छी जिंदगी जी पाए, यानी कि हाई लिविंग स्टैंडर्ड हो पाए। बहुत अच्छी चीज है। So he wanted to reintroduce the varna system. अब देखिएगा फ्री मार्केट के तौर पे आप ये कहेंगे कि सर ये तो वर्ना सिस्टम की बात कर रहे हैं। वर्ना सिस्टम था जिसमें हमने बात की थी, ये आर्यंस का था जिसमें Brahmins on top, Kshatriyas, Vaishyas and Shudras थे। लेकिन ये जिस वर्ना सिस्टम की बात कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि हर एक बंदे के अंदर कुछ क्वालिटीज जो जॉब की होती हैं, यानी कि right person on the right job, वो होने की जरूरत है। अगर वो अच्छा टीचर है तो वो ब्राह्मण है तो फिर उसको पढ़ाने दीजिए, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत जो समाज के अंदर वो ये है कि हमारे पास स्किल्ड मैनर में लोग नहीं है। तो अगर किसी को विरासत में वो सारी चीजें मिली हैं तो वो एक अच्छी ड्यूटी दे सकता है, तभी उन्होंने ये सारी चीजें कही। And he believed in the significance of religion for the society. और हमें समाज को आगे ले जाना है तो हमें धर्म को बहुत आगे ले जाना पड़ेगा। रिलीजन, रिलीजन आपको मॉरल एजुकेशन देता है। मैं बार बार आपको कहता हूं, याद रखिएगा मेरी बात कि जब आप बात करते हैं कार्ल मार्क्स की, वैसे ऐसे के अंदर में भी आया था repeat itself, history repeat itself, तो मैं एक बात ये मानता हूं कि आज हम लोग बहुत मॉडर्न हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा नॉलेज हमारे पास है, हम इंग्लिश भी बोल पाते हैं, हम हिंदी भी बोल पाते हैं, हमने बहुत कुछ सीख लिया। लेकिन अगर मॉरली देखा जाए तो हम मॉरली कहीं ना कहीं कम हो गए। और इसीलिए C Rajagopalachari जी चाहते हैं कि बाकी नॉलेज के साथ वो वेस्टर्न हो वो ईस्टर्न हो, आपको रिलीजन की नॉलेज साथ में होनी चाहिए। और ये बातें गांधी जी के साथ भी अगर आप कंपैरिजन करके देखेंगे तो इनके बहुत सारे थॉट गांधी जी से मिलते जुलते हैं। क्योंकि कार्ल मार्क्स ने जब ये कहा था कि रिलीजन इज अ ओपियम, कि धर्म जो है वो एक अफीम की तरह काम करता है और गरीब जो है वो धर्म से दब चुका है, क्योंकि बड़े लोग जो है वो रिलीजन का यूज करते हैं और इससे गरीब मारा जाता है। तो गांधी जी ने इस बात पे बिल्कुल मना कर दिया था। हम रिलीजन को एज ए मॉरल ड्यूटी के तौर पे देखते हैं। हमें धर्म सही तरीके से, सही ढंग से काम करने के लिए हेल्प करता है। और आज अगर हमारे देश में अगर किसी चीज की कमी है वो है मॉरल एजुकेशन की। और उसी चीज को लेके वो कहते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप रिलीजन फॉर द सोसाइटी, और ऐसा रिलीजन जो सबको एक करे। And after that, Rajagopalachari ji was made a home affair minister after the death of Sardar Vallabhbhai Patel in 1950. अब देखिए इनको एक बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल हुई कि आयरन मैन ऑफ इंडिया।
इनके सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में जब हम बात करते हैं, एक बहुत ही बड़ा रोल इम्प्लीमेंट हुआ उनके तौर से जब उन्होंने भारत की यूनिटी की बात की थी। भारत का एकीकरण करने के पीछे, भारत को यूनिफाइड करने के पीछे सरदार वल्लभ भाई पटेल का बहुत बड़ा हाथ है। स्टैचू ऑफ यूनिटी, और सरदार वल्लभ भाई पटेल को इंडिया का बिस्मार्क भी कहा जाता है। ऑलरेडी यूपीएससी क्वेश्चन कर चुका है। रीजन यही था कि उन्होंने यूनिटी की बात की। तो C Rajagopalachari जी पहले गवर्नर भी रहे, फर्स्ट गवर्नर जनरल भी रहे, उसके बाद फिर चीफ मिनिस्टर भी रहे, उसके बाद अब इनको जो है वो क्या बना दिया गया, होम अफेयर मिनिस्टर इन 1950। लेकिन कुछ समय के बाद वो यहाँ पे भी फिट नहीं होंगे, क्योंकि उनके मन में था कि मुझे रिफॉर्म करना है, मुझे कोई जॉब नहीं चाहिए, मुझे मैं किसी सीट या किसी लीडरशिप के लिए नहीं बनाऊं, मेरा एक काम है कि रिफॉर्म, क्योंकि मैं एक टीचर हूं। और आप देखिए कि इन 1959 यानी कि 9 साल के बाद ही ही resigned from the Indian National Congress and founded, उन्होंने एक अपनी यहाँ पे एक पार्टी बनाई जिस पार्टी का नाम था स्वतंत्र पार्टी। अब ये इश्यू क्यों हो रहा था, क्योंकि इतनी बड़ी जॉब पोर्टफोलियो भी दिया गया उनको, इतना सब कुछ देने के बाद, तो रीजन यही था बेटा कि कांग्रेस आफ्टर गेनिंग इंडिपेंडेंस, अगर आपको याद होगा तो महात्मा गांधी ने भी कहा था कि अब कांग्रेस के अंदर जो है मुझे डर लग रहा है कि अब कांग्रेस एक मूवमेंट नहीं है, अब कांग्रेस एक पावर स्ट्रगल है। यानी कांग्रेस के अंदर अब लोग पावर के लिए लड़ रहे हैं। एक समय वो था जब मैंने वो कांग्रेस बनाई थी ना, और जिस कांग्रेस के थ्रू हम लोगों को आजादी मिली वो कांग्रेस अब नहीं रही। और गांधी जी ने खुद भी अपने समय में कहा था कि अगर मेरा बस चले तो मैं कांग्रेस को खत्म कर दूं। रीजन ये था कि अब लोग पावर के लिए लड़ रहे थे rather than going for going for this unity and all that, and that's why he resigned there and started his own pulse. अब आपको याद होगा कि अपनी पार्टी बनाने के पीछे, क्योंकि मुझे याद है कि ये सारा कुछ इसलिए हो रहा था because there was a class in class struggle and there was a class in class conflict, जो कार्ल मार्क्स की एक थ्योरी भी है कि अब लोग लीडर बनने की कोशिश कर रहे हैं, और इन्होंने रिजाइन कर दिया क्योंकि इनका काम ही था कि मैं समाज में इसलिए आया हूं क्योंकि मैं रिफॉर्म करना चाहता हूं, मुझे लीडर बनने का कोई शौक नहीं है। अगर लीडर बनने का शौक होता तो मैं तो गवर्नर था, मैं तो चीफ मिनिस्टर भी था, और चीफ मिनिस्टर के बाद इनको एक बहुत बड़ा पोर्टफोलियो 1950 में दिया गया, और सरदार वल्लभ भाई पटेल को रिप्लेस करना बहुत बड़ी बात थी, लेकिन 1959 में उन्होंने ये भी डिक्लेयर कर दिया कि नहीं, मैं इस चीज के लिए नहीं बना हूं। इससे पता चलता है कि सच में वो एक टीचर थे, C Rajagopalachari जी रिफॉर्म की बात करते थे। तो क्या हम इनको एज अ रिफॉर्मर देखते हैं? ऑफ कोर्स रिफॉर्मर वही होता है जो समाज के अंदर चेंज लाने की बात करता है। अगर आप देखेंगे so role in freedom struggle के तौर पे भी देखेंगे तो ही participated with Gandhi ji in the non cooperation movement in 1920 to 1922, क्योंकि 1922 के बाद नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को सस्पेंड कर दिया गया था, विड्रॉ, क्योंकि उसके बाद नॉन वायलेंस होने के कारण। So he met with Gandhi for first time in 1919 in Madras, now in China, in, uh, Chennai, and participated with the Gandhi in non cooperation movement. लेकिन बाद में ये गांधी जी से भी थोड़े से नाराज रहेंगे और कहेंगे कि अब मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता है कि मुझे अब गांधी जी के साथ रहना चाहिए। So he was also jail for 2 year. अब 1920 के अंदर 2 साल इनको जेल में डाल दिया जाता है। And after his release he open his own ashram, अपना आश्रम, to promote Gandhi principle of Hindu Muslim unity, harmony and the abolition of untouchability. यानी कि गांधी जी को एज प्योरली वो गाइड मानते थे, क्योंकि गांधी जी भी आश्रम के थ्रू ही सारी चीजें करते थे और उसके बाद जेल के बाद इन्होंने भी यही काम किया। लेटर ऑन विकॉम सत्याग्रह इन्होंने किया, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, ये प्री के क्वेश्चन हैं, देख लीजिएगा। And he was also involve in the Vaikom movement against the untouchability and then in Dandi March which started in 1930 to 1900, फिर उसमें दो फेज हमें मिलते हैं 34 तक। So what he did in the Dandi March to break the salt law in 1930, Rajagopalachari ji carried out the similar march. इन्होंने भी सेम ऐसी मार्च की थी with Rehanama in the Madras presidency. तो ये ऑलरेडी यूपीएससी प्री का क्वेश्चन पूछ चुका है कि साल्ट मार्च को मद्रास के अंदर किसने शुरू किया था, तो सी राजगोपाल आचार्य जी ने शुरू किया था। बहुत बड़ा नाम, बार बार कह रहा हूं। So he also became the editor of Gandhi newspaper called Young India. अब यहां पे इन्होंने लिखना भी स्टार्ट किया है, एडिटर थे, याद रखिएगा। Became the editor of the Gandhian newspaper. ये गांधी का न्यूज़पेपर है लेकिन एडिटर इसके जो हैं वो सी राजगोपाल आचार्य जी। ये 2 मार्क्स का क्वेश्चन बन जाएगा बेटा। But during the Quit India movement Rajagopalachari ji opposite Gandhi. Quit India movement के टाइम पे उन्होंने गांधी जी को कहा आपने गलत किया। उन्होंने, उनका यह मानना था कि अब हमें 1942 के अंदर ये मूवमेंट करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अब अंग्रेज हमें वैसे भी आजादी देने वाले हैं, क्योंकि अंग्रेजों की हालत वर्ल्ड वॉर के बाद खराब हो चुकी थी। अब उनके पास इतना पैसा था भी नहीं कि वो भारत को होल्ड कर पाते। अब तो हमने वो प्री मेंस का एक क्वेश्चन भी देखा था कि अब वो छोड़ने वाले थे भारत को, लेकिन अब वो सिर्फ यही था कि किस तरीके से छोड़ के जाएंगे, वो एक काम चल रहा था। तो उन्होंने ये कहा कि अब हमें यहां पे देखिएगा quit India movement, the Rajagopalachari opposite Gandhi ji, कि अब ये करने की जरूरत नहीं है, जो हमने किया बहुत बहुत हो गया। He was of the view that the British were going to leave the country eventually, so launching the another satyagraha was not a good decision, क्योंकि पैसा ये सारी चीजें नुकसान होता है। हमें अब दोबारा से एक और मूवमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन गांधी जी क्योंकि वो अपने हिसाब से जी रहे थे, उनकी अपनी एक फिलॉसफी थी, तो यहाँ से हमें थोड़ी सी डिफरेंस आइडिया, ये नहीं कह सकते हैं कि लड़ाई हो रही थी, आइडियाज आप कह सकते हैं कि आइडियाज क्लैश हो रहे थे और उसकी वजह से थोड़ा बहुत इनके बीच में अनबन भी रही। सो, अगर लिटरेचर के तौर पे देखेंगे तो he wrote a Tamil translation of the Ramayana which was later publish as a Chakravarti Tirunagari. ये बहुत बड़ी किताब है बेटा, ये इनके द्वारा ही की गई। लेकिन मैं इनको राइटर नहीं मानता, मैं इनको रिफॉर्मर मानता हूं, क्योंकि अगर राइटर देखेंगे तो वो हम लोग Bipin Chandra Pal या फिर हम लोग बंकिम चंद्र चैटर्जी को देखते हैं, जिनके बारे में मैंने कल पढ़ाया, क्योंकि उन्होंने सिर्फ एक ही काम किया है, तो इनका क्योंकि अलग काम भी रहा है। The book won the Sahitya Akademi Award in Tamil language in 1958 और बहुत सारे अवार्ड भी इस बुक को मिले। So for me the Gopal Acharya ji was a reformer and he was a great. So the under response of the, अगर आप देखेंगे तो हमें, अब अगर हम इनको देखें तो हमें यही पता चलता है कि सर एक बहुत अच्छे रिफॉर्मर थे। अगर आप आपका कोई क्वेश्चन वगैरह होगा तो प्लीज़ वो मैं लेना चाहूँगा कि आप अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना है प्लीज़ गो हेड फास्ट। उम्मीद करता हूँ कि C Rajagopalachari जी के बारे में अगर कोई भी आपको दिक्कत थी या समझ में नहीं आ रहे थे, उम्मीद करता हूँ कि इस टॉपिक से आपको वो समझ में आ गए होंगे। कुछ क्वेश्चंस होंगे तो प्लीज़ मैं वो लेना चाहूँगा। अगर आप बोलना चाहते हैं कुछ तो please type your question please. Anjali Gupta, अच्छा भारत सर मैंने 22% ऑफ पे, अच्छा पे लिए है, गुड। अच्छा अच्छा, एक सवाल स्टडी मोटिवेशन से भी कभी कभी क्वेश्चन आ जाते हैं, बड़े अच्छे क्वेश्चन ये करते हैं, लेकिन अब ये सवाल यहाँ पे नहीं दे। सर जी हेडेक हो रहा है, जख्म कल नाइट से मैंने नहीं लगा रखा है। Thank you so much for your effort, thank you so much sir. Today is my first day in the class and I must say best decision to see your video. I found it very easy as well as important knowledge video. Thank you so much Manpreet Singh, and I request you uh, like see uh, Manpreet, it's it's not only about like uh, uh, one class or two class. You will find a lot of classes on uh, Unacademy. Uh, we are basically, I, I'm just trying to make it very simple. Uh, UPSC never asks you something which is very much like no out of box. It should be very simple, and please I request you do join my UPSC Mentor Telegram channel and get some live classes there as well, special classes. Uh, yeah, please Madhur Jain, you can go ahead. Abdul Sami, Assalamu alaikum, walaikum salam. Yeah, it's South Gandhi C. Rajagopalachari ji. Any question, please go ahead first.
So tomorrow we have another personality and let me tell you one thing sir, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आज प्लीज़ 6 PM मेरी स्पेशल क्लास हो रही है जहाँ पे हम लोग UPSC 2021 के मेंस के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करेंगे। सो, उम्मीद है कि आप लोग वहाँ पे भी जुड़ेंगे। You can search me on Unacademy by name of Suhail Turkie. Sir I got talent, I got talent sir, Spectrum से modern history की अप्रोच कंप्लीट हो जाएगी? या ऑफ कोर्स मैं स्पेक्ट्रम बहुत बार पढ़ा भी चुका हूँ और बता भी चुका हूँ। अगर आप क्लासेस के अंदर जुड़ेंगे बेटा तो डेफिनेटली होगा, क्यों नहीं होगा। Sir, as our leader has focused lot for the education after the post independence, so why our education system is not yet to be improved? Madhur Jain का ये सवाल है कि सर अगर आप पीछे देखेंगे तो आपको नहीं लगता है कि सर बहुत सारे जितने भी फ्रीडम फाइटर रहे हैं, जितने भी बड़े-बड़े नाम हैं, उन्होंने एक ही काम किया है, उन्होंने रिफॉर्म की बात की है एजुकेशन की। मैं आपको ज़रा क्लियर कर देता हूं मधुर जैन, देखिए कोई भी चीज़ अगर आप यूरोप के साथ कंपैरिजन करके देखेंगे, कोई भी चीज़ इतने जल्दी रिफॉर्म नहीं होती, आपको ये मानना पड़ेगा, समय लगता है। और हमने बहुत बहुत अच्छा भी किया है, ऐसा नहीं है। अगर आप अफ्रीकन कंट्रीज को देखेंगे तो हम कहीं आगे हैं, क्योंकि जो भी दे, आपको कंपैरिजन कैसे करना पड़ेगा, आपको कंपैरिजन करना पड़ेगा वो देश जो किसी के गुलाम थे उनका एजुकेशन सिस्टम। आप अपने आप को जर्मनी, इटली, फ्रांस के साथ कंपैरिजन नहीं कर सकते। आपको कंपैरिजन इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि ये वो देश है जो बहुत समय तक फॉरेनर्स के अंडर रहा। मिडाइवल हिस्ट्री के अंदर में भी काफी सारी हम लोगों ने यही सारी चीजें देखी, एंशिएंट टाइम में भी अलग-अलग डायनेस्टीज आती रही। तो आप अगर समय देखेंगे तो मैं राइटली समय जो देखता हूं वो देखता हूं आफ्टर इंडिपेंडेंस। फिर अगर आप देखें तो हम दुनिया की दूसरे नंबर पे ऐसा देश है जिसमें सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है, लेकिन आप कभी भी ये नहीं कह सकते कि हमने तो प्रोग्रेस की ही नहीं। देखिए रिफॉर्म वक्त के साथ होते हैं। अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई, आहिस्ता आहिस्ता हम भी एक एजुकेशन के अंदर वो सब कुछ कर पाए। थोड़ा सा हम ट्रेडिशनल वे में हैं, और उसके बाद अभी देखिए आप, हम बहुत ज़्यादा डिजिटल भी हो गए। बड़ी खुशी की बात यह है कि हमने ये डिजिटल कंसेप्ट बहुत जल्दी अडॉप्ट भी कर लिया। कोरोना वायरस ने हम लोगों को एक चीज़ सिखा भी दी। पहले हम लोग डिजिटल चीज़ों पे ज़्यादा पढ़ाई के ऊपर नहीं, हमारे पास ये था कि ट्रेडिशनल वे था, क्लास के अंदर आना है। अब आप अगर देखेंगे तो अप्रोच चेंज हो रही है। तो हर चीज़ को समय लगता है, एक दिन में कोई चीज़ नहीं होती है। मैं तभी कहता हूँ आपको विश्वास, क्योंकि आप आने वाले आईएएस ऑफिसर हैं। आप जब कभी ऑफिसर बन जाएंगे तो आपकी भी कुछ लिमिटेशंस होंगी, क्योंकि हर एक बच्चा जो है वो, क्योंकि आप आईएएस ऑफिसर बनेंगे तो आप कहेंगे एक दिन में मैं ही सारे समाज को ठीक कर दूंगा, तो नहीं होता। समय देना पड़ेगा, टाइम लगेगा, लेकिन उम्मीद ये की जा सकती है कि अगर हम राइट ट्रैक पे हैं तो डेफिनेटली हम चेंज करेंगे। सर अच्छा, I agree with this your question sir. B खत्म हो गया क्या? हाँ, बी हमने कंप्लीट कर लिया। आई गॉट टैलेंट क्या sir, is we need to read line by line or page to page of the spectrum? See, it's all up to you. I believe that, uh, while it's not about reading, it's about finding out the importance of the particular topic which you are like, uh, reading at that time. So reading by line by line, or maybe, uh, आपने एक बार उसको पढ़ा, समझा और फिर उसको अपने तरीके से भी लिखा। I request you take some classes, you will get some ideas. अगर आप थोड़ा सा क्लासेस लेंगे तो आपको थोड़ा आइडिया आ जाएगा। और ऑलरेडी स्पेशल क्लासेस के अंदर बहुत सारी modern indian history की क्लासेस मेरी चल रही हैं, आप वहाँ जुड़ के थोड़ा सा आइडिया ले सकते हैं बेटा। So thank you so much for being with me. I hope you have enjoyed this class and, uh, काफ़ी कुछ आपने सीखा होगा। See you tomorrow with another modern Indian history personality. Till then, take good care of yourself, stay safe and stay blessed. May Allah bless you all. And do join me UPSC Mentor Telegram channel and, uh, search me on Unacademy Learning app by the name of Suhail Turkie. And those who want to take a subscription, this is the best time to join with Unacademy by using my code Suhail10. I will be there to guide you properly for 1 year, 2 year and 3 year. And I feel very blessed to be part of your journey. Stay safe and stay blessed. Bye-bye.